हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Top Sir में। दोस्तों आज हम आप लोग के लिए केमिस्ट्री का notes लाए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना दोस्तों। अगर ये आप सीरीज़ को देखिएगा, ये सीरीज आज से शुरू हो रहा है केमिस्ट्री का। जितने भी चैप्टर हैं सभी चैप्टर से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन निकाल के आपको दिया जाएगा और आप ये जो है पूरा सीरीज़ देख लीजिएगा, आपके एग्ज़ाम में एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आएगा, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों, रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो जब कोई पदार्थ अकेले या किसी अन्य पदार्थों से क्रिया करके भिन्न गुण वाले नए पदार्थ का निर्माण करता है, उसी को क्या होता है, रासायनिक अभिक्रिया कहा जाता है। कहने का मतलब है दोस्तों, मान लीजिए कोई भी पदार्थ, मान लीजिए यहाँ पर है हाइड्रोजन, यहाँ क्लोरीन है, और ये दोनों आपस में क्रिया किया, अभिक्रिया करके हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बना दिया, तो इसी को तो बोलेंगे रासायनिक अभिक्रिया। कहने का मतलब है ना कि कोई भी चीज़, एक दो चीज़ आपस में मिलके कोई तीसरा चीज़ बना दिया, तो वो होता है रासायनिक अभिक्रिया, ठीक है ना। अगला जो क्वेश्चन आया दोस्तों, ये क्वेश्चन जो है कि बार बार देखने के लिए एग्जाम में मिलता है, आपसे रिक्वेस्ट है देख लीजिएगा इसको ध्यान से। तो देखिए, वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है? तो देखिए, वायु में जलाने से पहले जो है मैग्नीशियम रिबन को रेगमाल से साफ किया जाता है। रेगमाल यानी रेती से साफ किया जाता है, जिससे ना उसके ऊपर जो जमी हुई अशुद्धि हट जाती है और उसके दहन आसानी से हो जाता है। इसीलिए जो है मैग्नीशियम रिबन को जलाने से पहले साफ किया जाता है। समझ में आया दोस्तों? देखिए, मैग्नीशियम जो रिबन है उसको जलाने से पहले ना रेगमाल से रगड़ के साफ किया जाता है, ताकि वो आसानी से और तेज़ तीव्रता से जल सके। उम्मीद है कि आप समझ रहे होंगे, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन आया, रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं? तो देखिए दोस्तों, किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिक्रिया को है, किसी रासायनिक अभिक्रिया को संकेत या सूत्रों की सहायता से लिखा जाता है, तो उसी को हम लोग रासायनिक समीकरण कहते हैं। दोस्तों जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर दिखा रहे हैं हाइड्रोजन, और तो हाइड्रोजन का सूत्र होता है ना H2 Cl2, यानी कहने का मतलब है कि समीकरण के माध्यम से दिखा रहे हैं, सूत्र संकेत होता है, हाइड्रोजन का संकेत H होता है, यानी कह सकते हैं कि किसी रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले जो हैं तत्व, उनको संकेत और सूत्रों की सहायता से दिखा रहे हैं, उसी को रासायनिक समीकरण कहेंगे, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है, संतुलित रासायनिक समीकरण से आप क्या समझते हैं? तो देखिए, संतुलित जो है रासायनिक समीकरण वह समीकरण होता है जिसमें जो होता है ना, समीकरण के दोनों ओर प्रत्येक तत्व के परमाणु संख्या बराबर होती है। कहने का मतलब है दोस्तों कि मान लीजिए यहाँ पर जितना कीजिए एक तराजू है, ठीक है, मान लीजिए ये तराजू है, ये तराजू है, ठीक है, तो जितना इधर होगा उतना ही इधर होना चाहिए, दोनों तरफ जो है बराबर होना चाहिए। मतलब संतुलित का मतलब होता है बैलेंस करना, तो ठीक है ना। संतुलित रासायनिक समीकरण वह है जिसमें समीकरण के दोनों ओर, यानी क्या बोलते हैं, इसके दोनों ओर, इसके और इसके दोनों ओर जो है तत्व जो है परमाणु संख्या बराबर हो, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है, असंतुलित या कंकालिक रासायनिक समीकरण से क्या आप समझते हैं? ठीक है, तो असंतुलित रासायनिक समीकरण वह है जिसमें समीकरण के दोनों ओर तत्व की परमाणु संख्या जो है बराबर नहीं होता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ होना चाहिए बराबर के चिन्ह, यहाँ पर दो गो है, यहाँ पर भी दो गो है, लेकिन यहाँ पर HCl single है, बैलेंस नहीं है। अगर संतुलित करना होगा तो यहाँ पर दो लगा देंगे तो संतुलित होगा, लेकिन संतुलित नहीं करना है तो ये क्या है, असंतुलित है। समझ में आया ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। द्रव्यमान के संरक्षण का नियम किसे कहते हैं? तो देखिए भाई, संरक्षण का नियम तो आप जानबे करते हैं कि ना तो उत्पन्न किया जाता है ना ही नष्ट किया जाता है, बल्कि एक रूप से दूसरे में बदला जाता है। तो वही बात यहाँ भी है कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का ना तो नष्ट होता है और ना ही विनाश होता है, अर्थात किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के उत्पाद तत्व का कुल द्रव्यमान अभिकारक तत्व के द्रव्यमान के बराबर होता है। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है, रासायनिक समीकरणों को संतुलित क्यों किया जाता है? तो देखिए, किसी भी रासायनिक समीकरण को द्रव्यमान संरक्षण के लिए, संरक्षण के नियम को पूरा करने के लिए संतुलित किया जाता है। कहने का मतलब है कि दोनों तरफ बराबर हो जाए, इसीलिए संतुलित किया जाता है। ठीक है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर H2Cl2 है, तो यहाँ HCl, तो यहाँ संतुलित करना होगा क्योंकि ये द्रव्यमान संरक्षण के नियम बताता है।
अगला जो क्वेश्चन है, श्वासन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है, कैसे? तो देखिए यहाँ लिखने के लिए तो बहुत है लिखा हुआ, लेकिन समझने के लिए थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसको हम लोग, देख लें कि प्राणियों को जीवित रहने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ये सही बात है, हम लोग को जीवित रहने के लिए या कोई भी जीव है उसको जीवित रखने के लिए क्या है, ऊर्जा की ज़रूरत होती है, जो भोजन में उपस्थित होता है, यानी भोजन से प्राप्त होता है, ठीक है ना। भोजन में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट के अपघटन से क्या ग्लूकोज मिलता है। कहने का मतलब जब कोई जीव जो है भोजन करता है तो उसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, तो कार्बोहाइड्रेट टूटेगा तो ग्लूकोज मिलता है। जो कोशिका में उपस्थित ऑक्सीजन से क्रिया करके ऊर्जा जो है उत्पन्न करता है। अब वही जो है ग्लूकोज कोशिका में उपस्थित ऑक्सीजन है, कोशिका में ऑक्सीजन है ना, हीमोग्लोबिन के माध्यम से गया है ना ऑक्सीजन, तो उससे वो क्रिया करेगा और ऊर्जा जो है उत्पन्न करता है। अतः इस अभिक्रिया में ऊर्जा उत्पन्न होती है, इसलिए जो है श्वासन एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। कहने का मतलब है दोस्तों कि जब हम लोग खाना खाते हैं तो उसमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, कार्बोहाइड्रेट टूटेगा तो ग्लूकोज मिलेगा, और वो ग्लूकोज जो है हमारे शरीर के अंदर ही क्रिया हो रहा है। ग्लूकोज जो है कोशिका में जो है ऑक्सीजन उससे क्रिया करता है और क्रिया करेगा और उसमें ऊर्जा उत्पन्न होगा। तो ऊर्जा उत्पन्न होता है, इसीलिए इसको उसमें ऊष्माक्षेपी कहा जाता है, यानी उत्पन्न होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, संयोजन या संश्लेषण अभिक्रिया किसे कहते हैं? दोस्तों देखिएगा यहाँ, वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर नए पदार्थ का निर्माण करता है उसको क्या बोलेंगे? जैसे यहाँ पर आपके सामने है, कार्बन है ऑक्सीजन है, दोनों मिल गया तो कार्बन डाइऑक्साइड बन गया, तो उसको बोलेंगे संश्लेषी अभिक्रिया चाहे संयोजन अभिक्रिया, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है, वियोजन रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं? वियोजन या अपघटन, ठीक है ना, मतलब वियोजन अभिक्रिया को अपघटन अभिक्रिया भी कहा जाता है, जिसमें जो है किसी यौगिक के बड़े अणु के टूटने से दो या दो से अधिक सरल यौगिक बनाते हैं, जिनके मूल जो है गुण होता है यौगिक के गुणों से बिल्कुल अलग होता है। कहने का मतलब है कोई यौगिक है और वो टूट गया और उससे दो या दो से अधिक यौगिक या तत्व मिल गया, तो पहले वाला जो यौगिक है ना उससे ये दोनों जो मिला है वो बिल्कुल अलग होगा। जैसे यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ कैल्शियम कार्बोनेट है, टूटा तो कैल्शियम मिल गया और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड मिल गया। ये दोनों एक दूसरे इसके जैसा नहीं है, ये अलग है, ये अलग है, इन दोनों का अलग गुण है, ठीक है ना। अगला जो क्वेश्चन है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसे कहते हैं? ऊष्माक्षेपी, क्षेपी मतलब समझ रहे हैं उत्पन्न करना, ठीक है ना। जिस अभिक्रिया में उत्पादन के साथ ऊष्मा भी उत्सर्जन होता है, यानी भोजन क्या है, भोजन में श्वासन का होता है ना, श्वासन कौन सी अभिक्रिया अभी हम लोग देखे थे ना, तो वही बात यहाँ पे भी है। तो क्या होता है, जिस अभिक्रिया में उत्पादन के साथ ऊष्मा का भी उत्सर्जन होता है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है, ऊष्माशोषी अभिक्रिया किसे कहते हैं? तो जिस अभिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है उसे ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। मतलब जिस अभिक्रिया में ऊष्मा जो है खींच लेता है अंदर की तरफ, उसको बोलते हैं ऊष्मा शोषी, शोषण करने वाला, ठीक है ना। दोस्तों अगला पार्ट ठीक इस।